भै सास बहू और साजिश का संडे वाला शो और ऐसे में हमारी संडे वाली रिपोर्ट ना हो ऐसा हो नहीं सकता कि अधिया पर ऐसा खुखार जानवर कौन लाता है भला आखिर मिस्टर बग्गा के साथ ऐसी साजिश क्या हो गई अब हम कुछ बोले उससे पहले आप ना एक बार फिर से ये सीन पूरा देख लीजिए जहां पर एक कुटा पीछे पड़ गया कैसे बग्गा साहब के इस कुटे की दुश्मनी इतनी के उसने बग्गा की छत्री तक से पंगा ले लिया यकीनन ये नजारा देखकर आप भी लोड पोर्ट जरूर हो जाएंगे या फिर याद करेंगे कि कहीं आपके साथ भी कुछ ऐसा वाक्या तो नहीं हुआ है अब सोच में मत पढ़िये और ना ही डरिये क्योंकि ये सीन कोई रियल वाला नहीं है बलकि यहां तो शूटिंग हो रही है और ये जो कुट्ता आप देख रहे हैं ये एकदम ट्रेन कुट्ता है इसका मालिक इससे जो जो कहेगा वो ये सब करेगा कुछ इस तरीके से अजुनी सीरियल का हिस्सा बन गया ये कुट्ता हिस सेट पर जितने भी लोग थे ना कुछ पल के लिए तो एकदम से डर गय थे कि अगर अपने मालिक की बात ये नहीं मानता तब क्या होता वैसे मानना पड़ेगा बगगा साहब को कि आपने एकदम दिलेरी के साथ इस सीन को किया वैसे जहां तक हमें लग रहा है कि ये मिस्टर बगगा तो नहीं है क्योंकि इनके बाल भी अलग लग रही है इन्होंने चश्मा भी लगाया है ये बगगा नहीं है तब ही तो इस कुत्ते ने भी उन पर हमला कर दिया अब कुत्ता अपने मालिक को एकदम अच्छे से पहचानता है तब ही तो इस बहरुपिये को वो जाने नहीं दे रहा है इस सीन में इतना डरा दिया है इस कुत्ते ने शायद इसी लिए वो बैटकर मावी भी मांग रहा है जरा देखिये कैसे अपने मालिक के कहने पर वो नमस्ते भी कर रहा है वैसे मालिक ने जो जो कहा इस कुत्ते ने सब माना मानना पड़ेगा मालिक और कुत्ते की जोड़ी तो भाई बे मिसाल है मुंबई से क्यामरमेन इर्फान शेक के साथ एबबी निउस रिपोर्ट ABP News आप को रखे आगे